एलो स्टुडेंट्स! उम्मीद है आप सभी स्वस्त होंगे कोरोन जैसी महामारी में और मुझे ये उम्मीद है कि आप टीचिंग एक्सपर्ट की जो टीम है आपको जिस तरीके से गायड कर रही है आप उसी तरीके से घर पर श्टेडी कर रहे होंगे इस टीचिंग एक्सपर्ट पर सभी गुरुजन अनववी है उनको पूरा अनवव है कि बच्चे किस तरीके से मिश्टेक करते हैं और बच्चों को किस तरीके से त्यारी करेनी चाहिए तो मैं आपको बिसे इस तक कहना चाहरा हूँ कि इस टीचिंग एक्सपर्ट की जो टीम है दो स्कूल जो हैं विद्या देवी स्कूल और जी आईस कटुमर इन दोनों के सेहुग से चल रहा है चैनल तो यह टीम बड़ी अनभवी है जिस तरीके से आपको गाइड करे आपको उसी तरीके से पढ़ना है ठीक है सभी सब्जेक्ट वारे टीचर अपने अपने सब्जेक्ट का तरीका बताएंगे और आपको उसी तरीके से पढ़ाई करनी है और रही बात अभी जो दूसरा चेप्टर खतम हुआ है मैथ में उसमें अगर कोई समस्या हैं कोई भी कॉंसेप्ट हो या कोई भी कोश्चन हो तो आपको इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में डाल देना मैं इस वीडियो के बाद आपको साम तक उसकी समस्याओं पर अधरत वीडियो डाल लगा ठीक है जो समस्याओं का निराकर करते हुए तो मैं जादो समय नहीं ले रहा हूँ अच्छा यह है चैनल अगर कोई बच्चे बाहर के देख रहा हूँ तो इस चैनल पर NCRT की जो बु सब्सक्राइब करें लाइक करें ताकि अधिक से अधिक यह चैनल फेले और अधिक से अधिक बच्चों को लाब मिले तो मैं अभी ज्यादा समय आपका जाया नहीं कर रहा हूँ सीधा फश्ट चैप्टर जो है आपका NCRT का Relation and Function नाम से है पहला चैप्टर है ठीक है संबंद एवं फलन वह हैं लोग श्टार्ट करने वाले हैं ठीक Relation यानि की संबंद एवं फलन नाम से चैप्टर है अच्छा इस चैप्टर के लिए 11th क्लास का जो फर्ष्ट चैप्टर है समुच्चे स्द्धांत सैट थोरी उसके कुछ कुछ कुंसेप्ट इस चैप्टर में काम आने वाले हैं काफी दिन हो गए आपको उस चैप्टर को पड़े हुए तो इसलिए पहले मैं उस चैप्टर के कुछ मुख्चे मुख्चे बिंदू ओबर्यू करा रहा हूं ठीक है फिर उसको याद कराते हुए फिर अपन इस चैप्टर में इंट्री मारेंगे तो सबसे पहले तो मैं समुच्चे यह आपको बता दूँ क्या रहा करता था समुच्चे था सूपरभासित ठीक है बस्तूं का संग्रे ठीक समुच्चे वाला चैप्टर है वो पूरा पूरा अंडरे परसेंट इस चैप्टर नों काम आने वाला है तो इसलिए मैं थूड़ा सा पहले उसका ओबर्यू ले रहा हूं 11th किलास के 1st चैप्टर का समुच्चे क्या रहा करता था सूपरभासित बस्तूं का संग्रे collection of well defined object अच्छा सूपरवासित का मतलब था अच्छे तरीके से परवासित होनी चाहिए मैं समच्चे कि detail में नहीं जाऊँगा और बस्तूं मतलब जिन चीज़ का आप संग्रे कर रहे हूँ चूँकि ये गड़त हैं mathematics चल रही है इसमें बस्तूं की जगह है mostly क्या आएंगे numbers आएंगे तो एक तरह से आप समझो कि numbers का संग्रे collection किनका numbers का collection ठीक अच्छा numbers का collection है वो समच्चे रहा करेगा रहने को तो सुपर बस्तूं को होता है पर इस chapter में अक्सर collection किसका किया गया है numbers का ठीक अच्छा कुछ numbers special होते हैं और उनके collection को यानि की समच्चे को बिस्स चीज़ से परवासित किया गया है तो मैं उनको बनवाई बन यहां आपको याद दिला रहा हूँ जैसे मैं आपको दिला हूँ कि प्राक्रत संख्चे जो रहा करती थी एक दो तीन चार पांच इस तरीके से प्राक्रत संख्चाओं का जो समच्चे है समच्चे को मजला ब्रेकेट के अंदर 11th क्लास में समच्चे पढ़ा दिये गया है इसलिए मैं इसको बेरी सॉर्ट लिए लूँगा केबल याद दिला रहा हूँ आपको तो सम प्राक्रत संख्चाओं का समच्चे ये अभियव कहलाते हैं जिनका संख्रे किया जा रहा है और संख्रे को अकसर मजला ब्रेकेट में लिया जाता है छोटे में भी लिया जा सकता है वो विश्चिस परिस्तितिया होती है बता ही में तो मजला ब्रेकेट में अभियव दूसरा, जो पूर से क्या होती हैं, कोंसी होल नम्मर, 0, 1, 2, 3, 4, 5, ये जो होल नम्मर हैं, इनको ब्यक्त किया जाता है, रेप्रेजेंट करते हैं, अपाने, डबलू से, होल नम्मर की वज़े से, अच्छा, और जो इंटीजर होते हैं, पूरांक, 0, 1, 2, 3, माइनस 1, माइनस 2 और इदर भी, ठीक, पूरांक जो है, इनके समच्छे को ब्यक्त के जाता है, I से, या कभी कभार, Z से भी ब्यक्त के जाता है, अच्छा अब पर्मे संख्याओं का जो समुच्च है अच्छा पर्मे संख्याओं का समुच्च है अच्छा पर्मे संख्याओं का जो समुच्च है उसको ब्यक्त किया जाता है represent क्या जायता है भाई Q से ठीक अच्छा परमे संख्या आप सभी लोग जानते हैं जिनको P upon Q में लिखा जा सके Q not equal to 0 और P and Q both are integer ठीक उनको अपन क्या बोलते हैं परमे संख्या है rational ठीक अच्छा बास्तविक संख्याओं का जो समुच्चे है ठीक उसको व्यक्त किया जाता है आर से यानि की real number से sorry real number को व्यक्त किया जाता है R से भास्तविक संख्याओं में सभी परमे भी मानि जाती है और एपर में भी मानी जाती है ठीक है क्या करा रहा हूं में संबन्द फलन रिलेशन इन फंक्सन चैप्टर फश्ट पर उसमें सैट थोरी के कुछ कॉंसेप्ट काम आने वाले हैं तो हमको लगवग एक किलास 11th की समुच्चे वाला जो है उसका सारांस पढ़ना होगा उसकी समरी में आपको करा रहा हूं फिर अपने इस पर चलेंगे आ जाईए आप बास्तिविक संख्याओं का समुच्चे यानि कि जिसमें पर में और अपर में दोनों ही रहा करती हैं ठीक? अच्छा एक सम्मिस्र से संख्याओं होती हैं सम्मिस्र संख्याओं इसका जो समुच्चे है उसको किसे ब्रक्त के जाता है? सी से ध्यान रखना सम्मिस्र संख्याओं में सभी बास्तिविक संख्याओं भी मानी जाती हैं और सभी कालपनिक संख्याओं भी और मिक्स भी यानि कि अकेली संक्या अगर जैसे तेरे सोचें तेरे यह सम्मिस्र संक्या है बास्तिविक तो है यह पर सम्मिस्र संक्या भी है अच्छा जैसे पर बात करें पॉइंट पाँच रियल नम्मर तो है यह यह पर सम्मिस्र संक्या भी है कॉम्पलेक्स नम्मर यानि सभी real नमर को और सभी imaginary नमर को अगर collect करके एक बकसे में रख दे जाए तो वो बकसा complex नमर वाला क्यलाएगा ठीक है अच्छा अगर इन में 0 लगा दिया जाता है ना जैसे Q नोट R नोट C नोट ऐसे और लगे मिलेंगे आपको उनका मतलब होता है इन में से 0 अटा दो अगर Q नोट लग गया Q 0 तो असुन्य परमेशन क्या है इसम लगा दिया तो असुन्य बास्ट्रिक्शन क्या है हाला कि वो question में कहता है पर फिर भी यानि कि ये में आपको बताएं कुछ special समुच्चे हैं इस पेसल सेट्स हैं जो फिक्स है इन से रिपरजेंट होते हैं ठीक तो आप ये नोट कर लो फिर अपन अगले उस पर चलते हैं यह चेप्टर आपके पूरे दिमाग के जो नेट बोल टेन सब को खोल देगा आपको ढंग से पूरी गहराई से समझना है अक्सर लोग इसको शुरुआत में नहीं पढ़ाते नहीं मैं तो पढ़ाता हूँ अगर आपको लाश्ट एयर की मेरी वीडियो देखेंगे आप लोग तो मैंने तो इसी चेप्टर से स्टार्ट किया वो तो यहां एक लोकल कमपटी से उस दूसरे चेप्टर को पढ़ाना पढ़ गया नहीं तो सही रास्ता यह है कि पहला चेप्टर ही पढ़ाना चाहिए पर चुकि उसमें काफी दमाग लगाना पढ़ता है तो अक्सर लोग उसको शुरू नहीं करते हैं अच्छा आजाईए आप तो यह तो मैंने आपको बताए इस पेसल समुच्चे है बाकी और अगर मैं एक्जाम पर लेना चाहूं तो जैसे तीन, चार, पांच, साथ यह एक समुच्चे है समुच्चे को अपन अक्सर अंग्रेजी के कैपिटल अलफवेट से व्यक्त करते हैं जैसे इसको मैंने व्यक्त कर दिया ए ठीक तो इस समुच्चे का नाम क्या है सेट्स का नेम क्या है वही ए और यह जो जिनका कलेक्शन किया गया है यह इनको अपन बोलते हैं अब यह आप यानि कि इंग्लेस में बोलें तो elements ठीक जिनका कलेक्शन किया जाता एकटा किया जाता ने जिनको उनको अपन बोलते हैं अब यह अच्छा आपने ग्यारवी क्लास में एक चिन पड़ा होगा कौन सा belongs to ठीक belongs to का चिन रहता है यह रदे को यह रा यह belongs to का चिन था वह मैं ग्यारवी क्लास को सौर्ट में ले रहा हूँ यह ब्लोंग्श्टू का चिन था अच्छा इस चिन की खासियत क्या है हमेशा इस जगे तो समुच्चे होगा ठीक और यहां क्या हुआ करता है अब यह जैसे एक्जामपल अगर मैं यहां से लेता हूँ ए ब्लोंग्श्टू तीन लिख दिया यह तो गलत है वाई ठीक कैसे लेखना होता है ठी ब्लोंग्श्टू ए ब्लोंग्श्टू मतलब कहां से है तो ठी कहां से है ए से है ठीक है तीन ए में ही तो है अच्छा मैंने अगर यह लेक्दूं 7 और A तो साथ तो A मैं है सोरी मैं लेक्देता हूं मा लो 11 A तो 11 इसे में नहीं है न तो Blagues to नहीं नहीं को नोट ऐसे काट जेते हैं 11 नहीं है A मैं 11 not belongs to A ये मच्छर आ जाएगा केमरेक सामने चलो 11 not belongs to A इस तरीके से अच्छा ये तो लिखने का तरीका ही गलत है ये कथन तो दोनों ही सही लिख रहे है 3 तो A में है और 11 A में नहीं है तो ये तो दोनों सही लिख रहे है पर ये तो लिखने का तरीका ही गलत है ठीक अच्छा इसको आप नोट कर लो इस चैप्टर में इन सब का काम पढ़ने वाला है भई और अगर आपने सीरियसली इनको नहीं पढ़ा तो सिवाए इस चैप्टर में नहीं आने के आपके बस कोई दूसरा उपाय नहीं है या फिर नहीं हो यह करते हुए भाग जाएंगे आप इस चैप्टर को सुरुआत से बड़े बारी की से पढ़ना होगा जो आपने 11 में समुच्चे नम का चैप्टर पढ़ा था ना उसके चाचा का चाचा है ये ठीक है तो इसको आपको बहुत गहराई से समझ नहोगा हववा नहीं बना रहा हूँ पर सिंसेर्टी पैदा करने का प्रयास कर रहा हूँ एस हमा सोचना के गुरू जी तो इसको हववा बना रहे है इस चैप्टर को ना इस चैप्टर के प्रती सिंसेर रहना ठीक है साइध केमरे पर कुछ लगा हुआ है क्या नहीं लग रहे है ठीक है अगर आप चैप्टर को सुरुआत से डंग से लेते चलेंगे न तो इस चैप्टर की वरावर मजेदार चैप्टर ही नहीं है कोई बस थोड़ा से दमाग को एक्टिव लगना है न कम रोटी खाना इस चैप्टर को देखने से पहले कहीं ज़्यादा रोटियां खाके खाना खाके और नींद के जोका आने लगें आपको एक मैंने पढ़ाय था आपको उपसमुच्चे ठीक क्या पढ़ाय था उपसमुच्चे 11th में और जिन वच्चों ने नहीं पढ़ा है न वाई चांस तो वो थोड़ा-थोड़ा समझते चलो मैं समझाता भी चलूँगा उपसमुच्चे उपसमुच्चे का चिन ये भी होता है और ये भी होता है प्रोपर सबसेट और इंप्रोपर सबसेट इस तरह का मैटर रहता है आपका इससे काम चल जाए या पूरा ठीक है ये 11th में थे दोनो तो ये चिन है उपसमुच्चे का ठीक अच्छा उपसमुच्चे है अगर किसी समुच्चे का नाम दिया जाता है उपसमुच्चे है तो अकेले को नहीं का जा सकता दो समुच्चे देने पड़ेंगे उनमें से एक तो मेन रहेगा और एक रहेगा उसका सब पार्ट एक मुख्चे और एक उप उप किसको कहेंगे मुख्चे किसको कहेंगे तो यदि कोई दो समुच्चे है समझना मैं उप समुच्चे बताने वाला हूँ यदि कोई समुच्चे है दो A तथा B है ठीक है और यदि A के सभी अभी अभ यदि A के सभी अभी अभ B में हो B में हो और बड़ी अवासा में लखे तो A के सभी अभी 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 में नहित हो ऐसा कुछ मालो अगर A के सभी अभी अभी में है ना तो A उप समुच्चे कहलाएगा B का ठीक जैसे मैं एग्जाम पल लूँ आपको A वरावर तो है मालो Small A, Small B और Small C और मालो कोई B समुच्चे है 1, A, 2, B, 3, C और D यहां देखो आप A के जो ऐलिमेंटें हैं वो B में है के नहीं है ठीक है A का प्रतेक अभी अब B में है A के सभी अभी अब करिस्म होने चाहिए B में हैं के नहीं हैं हैं तो A उपसमुच्चे है B का ठीक है तो A उपसमुच्चे है B का समझ गे उपसमुच्चे किसको कहा जाता है अच्छा Notable Point यदि A उपसमुच्चे हो B का और B उपसमुच्चे हो A का ठीक है तो इसका निस्कर्स रहा करता है A और B क्या हैं भाई बराबर है अगर A B का उपसमुच्चे है और B A का उपसमुच्चे है तो ये मैंने थोड़ी सी जान करी उप समुच्चे के बारे में देदी इसी जानकारी से आपका बिल्कुल काम चल जाएगा यह आप नोट कर लो परन्तु इसी चेप्टर के अंदर है ना इसकी रोक के नोट कर लिया करो मैं मैटा रहा हूँ और अगले स्टेप पे चल रहा हूँ बोड़ पूरी तरह से साफ करना होता है तब ही जाके सही सिस्टम से आता है अब मैं एक बताना चाहरा हूँ आपको गात समच्चे ठीक जो इसमें काम आने वाली चीजे हैं ना ग्यारमी क्लास के चैप्टर की उनको बता रहा हूँ है अब एक टॉपिक है गात समच्चे अंग्रेजी में तो पोवर सेट कहें अच्छा गात समच्चे गात समच्चे भी क्या होगा आपको एक समच्चे देना पड़ेगा फिर उसका हमें गात समच्चे लिखना होता है डायरेक्ट गात समच्चे नहीं है किसी समच्चे के लिए गात समच्चे परवासित किये जा सकता है आपसे यह का जाना है कि गात समच्चे बताईए कहने पड़ेगा कि गात समुच्य में किसका बताऊं तो आपको गात समुच्य से पहले एक अलग समुच्य देना हुआ ठीक है, तो पहली बाद तो यदि ए कोई समुच्य है यदि एकोई समुच्य है तो A का जो गात समुच्च है, तो A का गात समुच्च है, किस से ब्यक्त होता है भाई, P A से ब्यक्त होता है, यदि A कोई समुच्च है, तो A का जो गात समुच्च है, वो किस से ब्यक्त होगा, P A से ब्यक्त होगा, अच्छा, अब निकाला कैसे करेंगे, तो P A होता क्या है सुनू, ध्यान तो आगया होगा, नहीं ध्यान होगा, तो कोई बात नहीं, क्योंकर पहला ही पहला चेप्ट था, P A, A के जो उपसमुच्च है न, A के जो उपसमुच्च है, A के उपसमुच्चों का समुच्च, यह तो कहलाता है भाई, घात समुच्च कहलाता है, देखू मैं एकजामपर लेता हूँ आपके सामने, ये देखो जैसे मालो यदी A बरावर है A, B, C ठीक है? अब मैं इसके उप समुच्चे लिख रहा हूँ देखो मैंने अगर कोई ये समुच्चे लिख दिया A ये लिख दिया ठीक है? तो इसके सभी अभी अब इसमें हैं के नहीं हैं? ये है A का उप समुच्चे कह लाएगा उप समुच्चे की परबास से क्या बताई? कि अगर किसी समुच्चे का भी अभी अभी दूसरे में मिल जाएं सभी अभी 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 यह है A का उपसमुच्च है अच्छा मैं ले लिया मानलोग B बाई चांस अलग से बनाया इसके सभी अभी अब इसमें हैं सभी इसमें मतलब B ताया है है यह है A का उपसमुच्च है अच्छा अकेला मैंने C ले दिया यह भी इसका उपसमुच्च है किसका A का अगर मैंने A B ये कोई समच्चे बनाया तो इसके सभी अभी अभी इब इसमें हैं ये है इसका उप समच्चे है अच्छा अब तुम समझ गया हूँ क्या करने वाला हूँ मैं B C लूँगा फिर A C लूँगा फिर A B C लूँगा B C ले लिया B C ये है B और C इसमें है कि नहीं है तो ये है इसका उप समच्चे है अच्छा मैंने ले लिया कौन A कॉमा सी इसके सभी अभी इब इसमें है तो ये है A का उप समच्चे अच्छा मैंने ले लिया A B C ये भी इसका उप समुच्चे है अच्छा एक बात बताना बोल गया मैं फाई यहाँ सैड में बता देता हूँ समुच्चे के छोटी मोटी प्रकार बता देता तो सहे ठीक रहता पर कोई बात नहीं काम खास पढ़ने रहा पर फाई का काम तो खुब पढ़ता है फाई मतलब रिक्त समुच्चे रिक्त समुच्चे कई जगे नल सेट भी लिखा रहता है इंपटी सेट भी लिखा रहता है और क्या बोलते हैं उसको रिक्त समुच्चे तो जिसमें कोई भी अभी अबना हो सादा सरलवासा में जिसमें एक भी अभियव ना हो जिसमें एक भी अभियव ना हो क्या कहलाता है रिक्ट समुच है सब ऐसा कैसा देखो यह रहा कि उधारण दो सुन लो उधारण मैं कहूं कि कैसे कोई उधारण लेकर बहुत सारे है ऐसी प्राकरत संख्याएं का संग्रे जो दोवा तीन के मद्दे हो ऐसी प्राकरत संख्याओं का संग्रे जो दोवा तीन के मद्दे हो तो भाईयो दोड तीन के मद्दे कोई प्राकरत संख्या नहीं होती ठीक है तो यह है एक रिक्त समुच्चे की परवासा है तो रिक्त समुच्चे मतलब रिक्त खाली इसको अपन ब्यक्त करते हैं किस से फाई से मुझे उप्समुच्चे के दोरान बोल देता तो ठीक रहता कोई बात नहीं फाई सभी समुच्चें का उपसमुच्चे होता है यानि कि इसमें एक बात नोट कराना चाहूं मैं फाई के बारे में नोट कराना चाहूं तो जो फाई है न फाई प्रतेक समुच्चे का क्या होता है भही आओ उपसमुच्चे क्या रिमी का चैप्टर ये समुच्चे वाला थोड़ा थियूर्टी कल था ये थियूर्टी कल नहीं है ये बड़ा ही मज़ेदार और तरक संगत है अनंद ले न तुम चैप्टर में ठीक समझ के संग पर अगर समझ में नहीं आया तो सिवाए वोई उवासी के कोई दूसरा चारा आपके पास रहेगा नहीं तो मैंने का फाई प्रतेक समच्चे को उप समच्चे होता है ये बीच में ली ला इसलिए छोड़ दी मैंने छेड़ दी के बापस आजाओ टॉपिक क्या था घात समच्चे घात समच्चे मैं किसको कह रहा हूँ के पिए किसको कह रहा हूँ मैं ए के उप समच्चे और मैंने उधारन लिया ए और उसके उप समच्चे लिख दिये बहुत सारे पर मैं अचाना कि यहां फाई लिखता तो आप कहते, कहां से आया है, है न तो सुनो, कहां से आया है में इस मुठी को किसी में समयत कर सकता हूं, भरे गालास में ली, समयत होलेट खाली तो है तो खाली नाम की चीज़ तो सब जगे समयत हो जाती है ठीक है? यह कितना भी वड़ा हुआ मोई मेरा और देखो यह मुठीम कुछ नहीं न हो गया हूँ तो यह इसमें समयत हो गया ना? समयत हो जाए तो उप समुच्चे तो फाई प्रतेक समुच्चे को उप समुच्चे होता है इसलिए ए का भी लिख दिया अच्छा यह उप समुच्चे आगे बहुत सारे हैं यह रहें किसके? एके टॉपिक था घात समुच्य परवासा थी एके उप समुच्यों का अगर समुच्य बना दें तो वो क्या किलाएगा घात समुच्य तो हम करेंगे समुच्य है समुच्य है समुच्य है समुच्य है गुम गया हो दिमाग में इसके उप समुच्य बनाए इनको एकत्रित कर दो एकत्रित से भी एक समुच्चे बनता है दो संख्यों को जोड के जैसे संख्य ही तो बनती है ऐसे उप समुच्चे को एकत्रित किया तो समुच्चे बना और इस समुच्चे को अपन क्या बोलते हैं भाई गात समुच्चे ठेक अब गात समुच्चे में अगर कभी अवियवों की संख्या का काम पड़े गात समुच्चे में मैं ज़रा देख के आता हूँ कि यहां तक केमरे में आ रहा है नहीं आ रहा है और यह बहुत नीचे तक आ रहा है तो गात समुच्चे में अब यवों की संख्या सुन लोग कितनी होती है 2 की पौवर N किसाब N क्या चीज़ है जहाँ N A में अब यवों की संख्या है जहाँ A में अब यवों जहाँ N N तो लिखाई नहीं ने N है भाई बीच में न जहाँ N A में अब यवों की संख्या है जैसे देखो यहाँ A में कितने अब यवों है 8, 2, 3 3 है तो इस समय N का मान 3 है भाई इस समय N का मान 3 है तो अब यवों की संख्या होनी चीज़ है 2 की पावर N के इसाब से 2 की पावर 3 यानि की 8 किसमे है P.A में देखना ज़रा 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 बिलकु सही गात समुच्चे में अब यवों की संख्या कितनी होती है 2 की पावर N इन उस समुच्चे में कितने अब यवे उनको का जाता है फिलहाल 3 है अच्छा 2 की पावर N ही क्या रहा करती है उस समुच्चे की संख्या रहती है अरे ये उस समुच्चे ही तह है तो कभी उस समुच्चे की संख्या अगर पूछ ली जाए तो उस समुच्चे की संख्या ये भी कितनी होती है दो की पावर एन अच्छा अगर एरिक्त पूषता है तो एक कम कर दिया करना एन में से नहीं दो की पावर एन में से एक अलग घटाओ ये क्या है एरिक्त उपसमुच्यों की संक्या ठीक है आज के लेक्चर में कोश्चन नहीं पहुंच पाएंगे पर कलके में पहुंच पाएंगे ना पर ये सारी चीजें बड़े ही काम की है ध्यान से समझते चलना एरिक्त उपसमुच्यों की संक्या दो की पावर एन माइनस एक ठीक है ये आप नोट करो इसक्रीन रोक के कर लिया करो अम मैं मिटा रहा हूं इसको और अगली चीज पर आज होगा आप अरे अरे अच्छा वाला मिटा इसको अच्छा वाला मिटा ने करियास को रहो हूं मैं न अच्छा वाला कैसे मिटता है। बिल्कुल इस पर सफेद में रहे साइद अब अच्छा वाला मिट गया अब एक टर्म आती है टर्मिनलोजी ये साइद ग्यार है के नहीं पता नहीं हो सकता है बार में मूँ या पिर थोड़े से समुच्चे के प्रकार है ना अब तो मैं इसी पर आजाता हूं सीधा एक ध्यान नहीं है पहले चैप्टर में तो दूसरे चैप्टर में तो थी है पर आप निश्चिंत रहिए आपका जो 11 चैप्टर छूटिया था ना अपने स्कूल में छूट गया था भई अगर वार के बच्चे देख रहे हो तो तो वो पूरा का पूरा चैप्टर से में दुवारा से है उससे भी बहतर तरीके से ठीक है तो उसमें होगा यह साइद कार्थिये गुडन फल उससे पहले एक चीज़ बतानी पड़ेगी मुझे बिलकुल साथ कार्थिये गुडन फल से पहले क्रमित युग्म क्रमित युग्म ठीक है और्डर पेर बोलते हैं इसको और्डर पेर क्रमित युग्म युग्म मतलब तो होता है जोड़ा जोड़ा मतलब दो सन क्या है ना जोड़ा जोड़ा में तो दो ही आते हैं क्रमित मतलब करम के अंसार तो होता क्या है क्रमित युग्म को क्रमित योगम को छोटे ब्रेकेट में ए कोमा करते हैं अच्छा ये जो भ्रेकेट है न बहुत काम करते हैं ऐसे मैं सोच आखेखेट एक कोमा भी का मतलब ए और भी के मद्देगी सभी संक्या है ना ये चैप्टर पर निर्वर है कुन सा कर रहे हैं ठीक है अगर ये किरमित युगम वाली चीज पढ़ी जा रही है उस समय केवल दो ही संक्या है ए और बी के मद्धे की संक्या है सबी संक्या है नहीं है केवल दो ही संक्या है कब अगर किरमित युगम की बात पड़े जा रही है प्रांत परसर पड़े जा रहे होते हैं तो उस समय इसका मतलब होता है बरे किट का क्या ए और बी के मद्दे की सभी संख्या है फिलाल केवल ए और भी ठीक इसका काम संबंद में पड़ेगा या ज़ो चप्टर है ना संबंद है फखलन फलन तो यहां झाल प्लन बनता है संबंद से संबंद मनता है कार्तिय कुड़न से कार्तिय गड़न में करम पर जैसे क्रम प्ह addicted अ ragam देखिए हूँ यानि कि A, B और B, A दोनों को बरावर नहीं माना जाए अगर बरावर नहीं माना जा रहा है तो यह करमत्य हूँ है अच्छा करमत्य हूँ को छोटे ब्रेकेट में लेते हैं आपको पता है कि अगर मैं मजले ब्रेकेट में A, B लेता हूँ और B, A लेता हूँ तो यह दोनों एक्वल माने जाते हैं भाई A तथा B A तथा B यहां कुछ और है A तथा B है पर करम यह हो अगर आपको करमत्य हूँ में एक कॉमा दो एक्जामपल जिसे यदि एक कॉमा दो को करमत्यूगन कहा है करमत्यूगन कहा है तो फिक्स है फिक्स को साथ नियत कहते हूँ नियत है एक पहले और दो बाद में दो बाद में लिखा जाएगा ठीक है एक पहले और दो बाद में लिखा जाएगा यानि की एक कॉमा दो और दो कॉमा एक बा लिख रहा है न एक कॉमा दो वा दो कॉमा एक भिन भिन माने जामे बिन बिन न, माने जावे इनका कहां अपयोग होता है? अभी जो मैंने हेडिंग लिखाता है, क्या लिखाता है? कार्थीय कोरन फूल लिखाता है, उसमें कहां माने वाला है, करमत्यूगiri उसमें ओर फिक्स बता चल जाएगा को लुए मिला के ये करमितयूम नहीं है ये है अच्छे ये ब्रैक्ट हमेशा करमितयूम को रिप्रबसेंट करें यह आवासे क्निए चैप्टर पे डिप्रिपेंट करता है क्या चल रहा है कई वार एक कॉम दो का मतलब होता है एक तथा दो के मद्दे की सभी संक्य है ठीक है कि नहीं है तो अगर कई बार ऐसा question भी आ सकता है मुझे ऐसा द्याना रहा है ग्यार मिन हो गया है कहीं होगा आपको लिखा जाए कि यदी x प्लस y कॉमा 2x माइनस y तथा 3,4 करमित युगमू ठीक है x प्लस y कॉमा 2x माइनस y तथा 3,4 समान करमित युगमू मैं टारहा हूँ थोड़ा सा समान करमित युगमू हूँ ठीक है अगर ये और ये समान करमित युगमे है तो x कॉमा बाई तुमसे पूछा जा रहा है तो x कॉमा बाई तो देखो चूंकि ये समान है यानि कि एक तरीके से x प्लस y कॉमा 2x माइनस y बराबर तीन कॉमा चार ठीक अच्छा चूंकि इसमें करम फिक्स है इसको चार कॉमा तीन नहीं सोचा जा सकता यानि कि x प्लस y तो फिक्स है तीन के बराबर है और 2x माइनस y कितने के बराबर है चार के अर्थात x प्लस y बराबर तो तीन और 2x माइनस y बराबर चार अब इन दोनों को हल करके युकपत समय करने तरह हल करके x और y के मान गयत किये जा सकते हैं मान ग्यात किये जा सकते हैं आपकी जिम्मेदारी बनती है मैं इनको छोड़ रहा हूं तो आगे आप हल कर लें अच्छा जिन बच्चों को यह हल करना नहीं आते हैं जोड नहीं है तो भाई उनका साइंस लेने का कोई हक नहीं है ठीक है आर्ट में भी मेरे ख्याल से ड्रोइंग, होम साइंस बगरा हुम साइंस तो फिर भी कठें लगे गी कुछ और ही ले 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 जिन से यह शल नहीं होते हैं या फिर उनकी इच्छा है किनीनी मुझे आते नहीं पर मुझे रहना है इस साइंस में तो भाई या नभी और दसभी में यह साइग होंगे वहां से इनको हल करना सीखो किसी को पता नहीं चलेगा आप चुपचाप सीख लेना आप छोटे नहीं कहला होगे न और फिर इनको हल करने लग जाओ तो आप लोगे नोट कर लो मैं साइड मढ़ जाता हूँ फिर अपन और आगे पढ़ेंगे उम्मीद है नोट कर रहे होंगे मैं ये मिटा रहा हूँ अब आगे बात पचलेंगे इनके उपियोग आएंगे जब डंग से मालू पढ़ेगी ये क्या चीज है न अभी तो क्या पढ़ाया जा रहा है मैं तुम्हें बताया था न कुछ तो पहले चैप्टर की हैं समच्च वाले की कुछ दूसरे चैप्टर था न ग्यार भी में संबन फलन नाम से था सज़ाद मुझे जाना रहा है तो उस चैप्टर के हैं कुछ चीज़े जो इसमें काम आने वाली है बड़ी बहतर तरीके से पढ़ाऊंगा मुझे ऐसा लगता है मैं इस चैप्टर को बड़ी अच्छे तरीके से पढ़ा सकता हूँ मतलब हमेशा मैंने इस से स्टार्ट किया है कहीं पहले डेमो दिये तब भी और यहां भी तो मेरा मतलब है बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाऊंगा पर लगातार जुड़े रहिए अकसर जगए यह कम समझ माता है हमारी कम समझ मायता है मुझे ध्यान आ रहा है हाँ भाई अब बात आती है कार्टिये गुड़न फर क्या पढ़ाया जा रहा है आपको ऐसी कुछ टर्म जो सम्बंदने भी फ्लन वाला जो चेप्टर अपना पहला उसमें काम आएंगी न वो चीजे पढ़ाया जा रही है आपको समझ गें तो दीरे दीरे चल रहे हैं अपन जो मुझे याद आता जा रहा है कि यह प्ला चीज काम आएगी उसकी तरफ ही चलता चल रहा हूं कार्टिय गुड़न अंगरे जी में लिखा रहता है सायद कार्टेसियन प्रोडेट ठीक कार्टिय गुड़न यह क्या रहा करता है सनो जदी कोई X तो A के अवियब है ठीक कि तधा Y से ब्यक्तु रहा है बी दी IF यह तो A के अवियब है एक से तो A के अवियब ब्यक्तु रहा है और Y से B के अब ब्यक्त हो रहें तो पहले बाद तो कार्तिय गुडन फल कार्तिय गुडन किसका A तथा B का किस से ब्यक्त होता है A क्रोस B से ब्यक्त होगा ठीक है A और B समुच्य है ना की संख्या है ठीक है 2 गुडन 3 छे सोच रहे हो समच्य है किस अब इनका क्रोस कैसे लिखेंगे बता रहा हो न कैसे लिखेंगे चिंता क्यों करते हो कार्तिय गुडन तो A तथा B से ब्यक्त होता है और होता क्या है फिर इसमें A क्रोस B में होता है जहां दो बिन्दी वेक्ट कर दो या डंडा साब कर सकते हैं जहां X तो A से belongs करना चाहिए और B B से belongs करना चाहिए ठीक अर अरे अरे एक ब्रावर नहीं A क्रोस B में क्या आएगा A क्रोस B में क्या आएगा सन लो जो रहना ध्यान से समझना a cross b वरावर x,by x तो a के अब यव और by b के अब यव सब combination लिख दो उधारन से सभी समझना आएगा देखो यदि a वरावर तो है a,b ठीक है? और b वरावर है 1,2 ऐसे है a वरावर तो a,b और b वरावर 1,2 तो a cross b वरावर तो a cross b वरावर a,1 a,2 ठीक है? b,1 और b,2 ऐसे लिखना है कैसे लिखाया देखो मैंने? a लिया इसके सभी के साथ लिख दिया b उठाया सभी के साथ लिख दिया देखो x,by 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 रूप में है न? है कर नहीं है? x,by रूप में है? अच्छा, x की जगे पर जो लिख रहा है वो तो a का भी अब है इसका और यहाँ by की जगे जो लिख रहा है वो b का भी अब है ठीक है? अगर तुमसे पूछा जाए कि यदि a बरावर 3,4 और b बरावर 5,6 तो क्या 5,4 belongs to a संभव a नहीं a क्रोस b यह जो युग में है न? युग में ये क्रमित युग में इसका क्रम फिक्स है पहली जगे पर तो पहले समचए में दूसरी जगे पर दूसरी समचए में तो मैंने ये दो समचए थे इंका a क्रोस b यह लिख दिया ठीक है? अगर a बरावर इतना है b बरावर इतना है तो क्या 5,4 यार A क्रोस B में हो सकता है ना A क्रोस B लिख दिया ना तो पहले A लिख रहा है ना तो पहला अभी अब A काई होना चाहिए बाद में B है ना तो बाद का अभी अब B काई होना चाहिए यहाँ उल्टा है यहाँ क्या 5 not belongs to A 4 not belongs to B अतहे पांच कोवा चार belongs to A क्रोस B गलत है ठीक है A क्रोस B लिखने का तरीका सीख गये क्या एक और लेता हूँ देखो अगर आप लिख सकें तो A बरावर आप को गया 4, 5, 6 और B बरावर इसको मिटा देता हूँ B बरावर हो गया मिलो 7,9 और तुमसे B क्रोस A लिखवाया जाए क्या लिखवाया जाए तुमसे B क्रोस A ध्यान रखना X Y रूप में लिखने है सभी पर पहला अभियव होना चाहिए B का और दूसरा अभियव होना चाहिए A का तो B में से उठाओ ये रख A 4 उठाया 7 के संग लिख दो और 4 को 9 के संग लिख दो अब उठाया पहले B के हैं B क्रोस A ना तो B का अभियव लिखना है पहला अभियव बी का होना चाहिए तो 4 के संग तो लिख दिया अब 5 उठाओ और A के संग लिख दो 7 और 9 के संग 5,7 और 5,9 अब 6 उठाओ B के सभी अभियवों को A के साथ यगम बना दो A क्रोस B में तो A के अभियवों का B के साथ यगम हो और B क्रोस A का मतलब B के सभी अभियवों का A के साथ यगम हो तो मैंने 4 का यगम बना दिया दोनों के साथ 5 का बना दिया अब मैं 6 का बना रहा हूँ 6,7 और 6,9 ठीक है तो आपको A क्रोस B लिखना आना चाहिए ठीक अब मैं आपको खुद करने के लिए A बरावर 1,B,E और B बरावर है मालो, माइनस 5,C,8 यह है तब A क्रोस B तथा B क्रोस A ग्यात करो आपको यह इसकी प्रैक्टिस करने है फिर में लेख देना कोई रिकत्मी आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी ठीक है आप यह नोट करो कार्थि गुड़न फल उम्मीद है आप समझ गये होंगे तो भई उम्मीद है आपने उतार लिया होगा है न तो मेरे ख्याल से काफी कुछ चीजें तो हो चुकी है न अब इस चैप्टर का जो और इस चैप्टर गानाम तो संबंद है विए उसलमेत जासे वो अब आगाया मेरे खाल से सारी चीजें जो मुझे लगी संबंद संबंद वो मैं आपको बता दी और logarit की प्रकार इसमें कहीं काम मातनी खास यो मैं आपको याद दिला दू मैं समचे रा करता था एक आपर में समुच्य पर में समुच्य तो क्या थे ज्यान करो अगर समुच्य के अभीब कांटे वह लो यानि समुच्य में अभीब किसंख्या निश्च तो वो तो पर मिद था और जिसमें कि और जिस समुचे में अब यह वह कि संख्या अनन्तों वह कहला था था ऐपरमित समुच्छ है मैं याद दिला रहा हूं हाँ आप देख लिए आपको एक YUNIVORSAL SETS है निधान शार्वर्त्रिक स्मुच्छी एक ऐसा समुच्छ है जिसमें सभी समुच्छे के अभी समायथ हो यह बाकी के सभी समुच्छे को समायत कर ले उसको अपन सारवर्तिक समच्चे बोलते हैं अच्छा सारवर्तिक समच्चे निर्दारित करने के लिए आपको पहले बहुत सारे समच्चे बताने पड़ेंगे उनके लिए ये सारवर्तिक है मतलब अगर इनके अब या इसमें हैं सभी के ठीक तो इनके लिए ये वाला समुच्चे सारवर्तिक समुच्चे के लाएगा और तो कोई खास है नहीं उप समुच्चे आपको बताए दिया मेरे खाल से यही सारी चीजे हैं और मुझे कुछ अगर कल द्यान आ गया कल की किलास में तो मैं आपको बता दूँगा अब बाकी अब हम इस चैप्टर के गेट पर दौआर पर कौँच चुकी है ठीक है और दौआर से स्टार्ट करेंगे अपर कहां से संबंद से कुछ एक्सरसाइज साथ पहली वाली एक्सरसाइज है उसमें तो संबंद है और पहली या दूसरी उसके बाद फिर फलन है फिर एक दुआदारी संक्रिया इस तरह से चैप्टर बटा हुआ है इंट्रेस्टिंग चैप्टर है ना तो आज तो मैं यहीं समापन कर रहा हूं क्लास का क्योंकि अब फिर नए सरे से स्टाड नया टोपिक स्टाट होगा तो उसके लिए समय इतना बचा नहीं है क्योंकि रिलेशन जब बताए जाएगा तो फिर दंग से बताए जाएगा ठीक धन्यवाद